Hello everyone. In this video we are going to read the second chapter of class 8 English and the title of the story is The Tsunami. अभी सुनामी क्या है तो ये आप सभी को शायद जानकारी हो। 2004 और 2011 में दो बार ऐसी सुनामीज आई हैं जिसने कि बड़े पैमाने पर डिस्ट्रक्शन मचाया है, तबाही मचाई है। तो बिफोर you read यहाँ पे अंडमान एंड निकोबार का मैप दे रहा है और कह रहा है कुछ एक क्वेश्चंस दे रहे हैं। So we shall move to the story. अभी यहाँ पे एक पिक्चर है। A tsunami is a very large and powerful wave caused by earthquakes under the sea. अगर सुनामी को पूछे कोई क्या है तो ये लार्ज और पावरफुल वेव्स हैं जो कि समुद्र के नीचे हलचल या अर्थक्वेक के कारण आती हैं। 26 दिसंबर 2004 को सुनामी ने थाईलैंड को हिट किया था और इंडिया के कुछ एक पार्ट्स जैसे अंडमान एंड निकोबार और तमिलनाडु कोस्ट को। तो यहाँ की कुछ तस्वीरें हैं यहाँ पर, और आने वाले कुछ सीरीज़ में हम पढ़ेंगे तीन ऐसी स्टोरीज़ जिसमें कि जो लोग बच गए उन्होंने अपना एक अकाउंट पेश किया, लोगों के सामने अपनी जानकारी शेयर की कि किस तरीके से वो बचे थे। तो did animals sense that tsunami was coming? क्या एनिमल्स को ऐसा पता था कि सुनामी आने वाली है? कुछ स्टोरीज़ में तो ऐसे पता चलता है कि शायद उन्हें ये पता था। तो यहाँ पहली कहानी की शुरुआत हो रही है कि these stories are all from the Andaman and Nicobar archipelago, मतलब ग्रुप, आइलैंड ग्रुप्स को बोलते हैं आर्किपेलागो। तो ये ये सारी कहानियाँ अंडमान एंड निकोबार आइलैंड से ही ली गई हैं। Ignatius was the manager of a cooperative society in Kachal. Kachal नाम की जगह पे इग्नेशियस नाम का इंसान एक कोऑपरेटिव सोसाइटी में मैनेजर का काम करता है। His wife, उसकी वाइफ उसको सुबह छः बजे उठाती है क्योंकि उन्होंने एक अर्थक्वेक महसूस किया था। Ignatius carefully took his television set off its table. Ignatius ने जल्दी से टेलीविज़न से टेलीविज़न को टेबल से हटा दिया और इसे ग्राउंड पे रख दिया ताकि वो गिर कर टूट ना जाए and break. Then the family rushed out of the house, और फिर फैमिली घर से बाहर दौड़कर आ गई। When the tremors stopped, जब झटके ख़त्म हुए, उन्होंने देखा कि समुद्र का लेवल बढ़ रहा है। इन the chaos, भागदौड़ और कन्फ्यूज़न में two of his children caught hold of the hand of his mother's father and the mother's brother and rushed in the opposite direction. तो घर के दोनों ही बच्चों ने अपने माता पिता का हाथ पकड़ा और दौड़ पड़े अपोजिट डायरेक्शन में। वो शायद कभी एक दूसरे से मिल नहीं पाए। He never saw them again. His wife was also swept away. उसकी वाइफ भी बह गई थी पानी में। Only the three children who came with them were saved. सिर्फ तीन बच्चे ही बच पाए जो उसके साथ आए थे, मतलब उसकी वाइफ बह गई और एक बच्चा उसकी वाइफ के साथ बह गया।
So this is the first incident of tsunami and its destruction. दूसरी कहानी है संजीव, जो कि एक पुलिसमैन था उसी कचल आइलैंड पे निकोबार ग्रुप में। He somehow managed to save himself. उसने खुद को तो बचा लिया, अपनी वाइफ को भी बचा लिया, अपनी बच्ची को भी बचा लिया। But then he heard cries for help from the wife of John. John की वाइफ की वो आवाज़ सुन पा रहा था द गेस्ट हाउस को, जो कि गेस्ट हाउस को खाना बनाया करता था। संजीव पानी में जंप करता है उसे बचाने के लिए, लेकिन वे दोनों ही स्वेप्ट अवे, मतलब दोनों में से कोई भी बचकर नहीं आ पाया। तेरह साल की लड़की मेघना, वो भी पानी में बह गई थी अपने पेरेंट्स, अपने सेवेंटी सेवन अदर लोगों के साथ। She spent two days floating in the sea. लगातार दो दिन वो समुद्र में तैरती रही। Holding on a wooden door, लकड़ी के दरवाजे पर बैठकर वो दो दिन तक समुद्र में तैरती रही। Eleven times she saw relief helicopters overhead. ग्यारह बार उसे हेलीकॉप्टर्स दिखाई दिए अपने ऊपर से जाते हुए, लेकिन वो उसे नहीं देख पाए। She was brought to the shore by a wave. किनारे पर संयोग से उसे एक लहर ला छोड़ता है। And was found walking on the sea shore in a daze. और अंधेरे में उसे लोग टहलते हुए देख रहे थे जब वो बिल्कुल बुझी हुई सी समुद्र पर पहुँच चुकी थी। अलमस जावेद एक दस साल का बच्चा है। अभी अगली कहानी है अलमस जावेद नाम के दस साल के बच्चे की। She was a student of Carmel Convent in Port Blair where her father had a petrol pump, जहाँ पर उसके फादर का एक पेट्रोल पंप हुआ करता था। उसकी माँ Rahila home was in Nancowry Island. उसकी माँ रहीला का घर नानकौड़ी आइलैंड में था, जो फैमिली वहाँ पर क्रिसमस सेलिब्रेट करने गई थी। जैसे ही झटके आए सुबह में, the family was sleeping, family सो रही थी। अलमस के फादर ने देखा कि समुद्र का पानी बढ़ रहा है। उन्हें समझ आ चुका था कि water would come rushing back with great force. उन्हें समझ आ गया था कि पानी बड़ी तेज़ी से वापस आएगा। He woke everyone up and tried to rush them to a safer place. उन्होंने सबको जगाया और वो एक सेफर प्लेस की तरफ बढ़ चले। एज they run, जैसे वो दौड़े, her grandfather was hit on the head by something. उनके दादाजी को सिर में कुछ से चोट लग गया और वो गिर गए। Her father rushed to help him. उसके पिता दौड़ पड़े उनकी मदद को। Then came the first giant wave that swept both of them away. फिर एक तेज लहर आई और उन दोनों को बहा कर ले गई। Almas mother and aunts stood clinging to the leaves of a coconut tree. Almas की माँ और उसकी चाचियाँ कोकोनट के पेड़ को चिपके हुए और एक दूसरे को आवाज़ देते हुए समय बिता रही थी। एक लहर ने पेड़ को ही उखाड़ फेंका and they too were washed away, और वो भी उस पानी में बह गए। Almas saw a log of wood floating. उसने एक लकड़ी के टुकड़े को तैरते हुए देखा। She climbed on it, और इस पर बैठ गई। Then she fainted, फिर वो बेहोश हो गई। जब वो जागती है, she was in a hospital in Kamorta. From there she was brought to Port Blair. जब वो जागती है तो वो कामोर्टा में थी।
जहाँ से उसे पोर्ट ब्लेयर लाया गया था, जो कि अंडमान एंड निकोबार का कैपिटल है। The little girl does not want to talk about the incident with anyone. She is still traumatized. वो लड़की अभी भी काफ़ी डिस्ट्रेस में है, काफ़ी अपसेट है। वो किसी से इस बारे में बात नहीं करना चाहती। Now second part, Tilly Smith, a British school girl, was able to save many lives when the tsunami struck Phuket Beach in Thailand. इस वक्त ये लड़की थाईलैंड बीच पे थी जब ये अर्थक्वेक आया था और वो कई लाइफ को बचा भी पाई। हालाँकि उसे कई सारे अवार्ड्स भी मिले हैं। Her parents have not allowed their daughter to be interviewed on television and made into a heroine. लेकिन उसके पेरेंट्स नहीं चाहते कि उसे टीवी पर इंटरव्यू किया जाए और उसे एक बहुत बड़ा सितारा बनाकर पेश किया जाए। Why do think they took that decision? आपको क्या लगता है कि उन्होंने ऐसा डिसीजन क्यों लिया होगा? ताकि उसका बचपन बच पाए। एक्चुअली होता क्या है कि सेलिब्रिटी जैसा ट्रीटमेंट मिलने के बाद बच्चे अपना बचपन खो देते हैं। So that is why their parents did not want that they should be interviewed and made into a heroine. Now here is a story from Thailand. अब ये कहानी थाईलैंड की है। The Smith family जो कि साउथ ईस्ट इंग्लैंड से थी, वो यहाँ पर क्रिसमस मनाने आई थी सदर्न थाईलैंड पे। टिली स्मिथ दस साल की बच्ची थी स्कूल जाने वाली, उसकी सिस्टर सात साल की बच्ची थी। Their parents were Penny and Colin Smith. उनकी माँ पेनी और कॉलिन स्मिथ थी। ये 26 दिसंबर 2004 की बात है। Deadly tsunami waves were already on their way. खतरनाक वेव्स अपने रास्ते में थे ही। They had been triggered by a massive earthquake off northern Sumatra earlier that morning. शायद उसी सुबह सुमात्रा आइलैंड पे खतरनाक अर्थक्वेक आया था। The water, the water was swelling and kept coming in. Penny Smith remembered. Penny को कुछ कुछ याद है कि जो वाटर है वो बढ़ रहा था, उनकी तरफ आ रहा था। बीच छोटा और छोटा होता जा रहा था। I didn't know what was happening. मुझे नहीं पता कि ये क्या हो रहा था। But Tilly Smith sensed that something was wrong. लेकिन तेरह साल की बच्ची टिली, उस दस साल की बच्ची टिली स्मिथ को शायद एहसास हो चुका था कुछ गलत होने को है। Her mind kept going back to a geography lesson. उसका दिमाग गया ज्योग्राफी लेसन पे जो कि उसे इंग्लैंड में पढ़ाया गया था दो सप्ताह पहले, थाईलैंड आने के ठीक पहले। टिली ने देखा कि समुद्र धीरे धीरे बढ़ रहा है और उसमें फोम, झाग क्रिएट हो रहा है, बबल एंड फॉर्म वर्लपूल्स। उसे याद आया कि she had seen this in the class of a video of a tsunami that hit the Hawaiian Islands in 1946। उसे याद आया कि उसने वीडियो में देखा था ऐसी ही लहरों को जब हवाई आइलैंड्स को मई 1946 में ऐसे ही सुनामी वेव्स ने हिट किया था। उसकी ज्योग्राफी टीचर ने क्लास को वो वीडियो दिखाया था and told them that tsunamis can be caused by earthquakes, volcanoes and and landslides. उसे याद है कि उसके टीचर ने बताया था कि भूस्खलन, अर्थक्वेक या वोल्केनोज के कारण ये सब होता रहता है। Tilly started to scream at her family to get off the beach. Tilly चिल्लाती रही अपनी फैमिली के साथ उस बीच से भागने के लिए। She talked about an earthquake under sea. उसने अर्थक्वेक के बारे में भी बात की। She got more and more hysterical. उसे लगातार सदमे आ रहे थे, दौरे पड़ रहे थे। But seeing my grandfather my daughter so frightened, I thought something serious must be going on. लेकिन अपनी बेटी को ऐसे घबराते देख मुझे लगा कि नहीं, कुछ तो गड़बड़ है, तो मुझे लग गया कि something serious must be going on. Tilly's parents took her and her sister away from the beach. वो उसे उस बीच से लेकर चले गए to the swimming pool at the hotel. A number of other tourists also left the beach with them. Then it was as if the entire sea had come out after them. I was screaming, run. उसकी माँ बताती हैं कि वो चिल्ला रही थी रन, और बाकी लोग उनके साथ साथ दौड़ रहे थे। The family took refuge in the third floor of the hotel. Family उस होटल के तीसरे मंजिल पे शरण लिया, रिफ्यूज मतलब शेल्टर लिया। Building withstood the surge of the three tsunami waves. Building तीन सुनामी वेव्स का झटका झेल पाई। अगर वो लोग शायद बीच पे रुक गए होते हैं तो वो जिंदा नहीं होते। The Smiths later met other tourist who had lost entire families thanks to Tilly and the geography lesson. यहाँ thanks कहना पड़ेगा टिली और उसके उस ज्योग्राफी लेसन को, जिससे कि उन्हें जानकारी पहले मिल गई, घटना के पहले ही जानकारी मिल गई। Tilly went back to her school in England and told her classmates her terrifying tale. जब टिली अपने स्कूल गई तो उसने अपने क्लासमेट्स को ये पूरी की पूरी डरावनी कहानी सुनाई। अब थर्ड पार्ट शुरू होता है कि इन पिक्चर्स को देखो। The boy and his dog are describe the things that you see just using words and phrases, either the teacher और वन ऑफ the students. मतलब यहाँ पे आपके लिए टास्क दिया जा रहा है कि टीचर या बच्चे आपस में ही डिस्कस करेंगे बच्चा एक डॉग को लेकर कैसे बैठा हुआ है। Before the giant wave slammed into the coast in India and Sri Lanka, wild and domestic animals seemed to know that was about what to happen. इसके पहले कि ये जो समुद्र की लहरें इंडिया और श्रीलंका को अटैक करती, चाहे वो वाइल्ड एनिमल्स हो चाहे वो डोमेस्टिक एनिमल्स हो, वो सभी शायद जान चुके थे कि क्या होने वाला है। They fled to safety, वो सेफ्टी के लिए दौड़ पड़े। गवाहों के अनुसार elephant screamed and ran for higher ground. हाथी दौड़ते चिल्लाते हुए चिंघाड़ते हुए ऊँची जगहों की तलाश में दौड़ पड़े। डॉग्स ने घर के बाहर जाना बंद कर दिया। फ्लेमिंगोज ने abandoned their low-lying breeding areas, and zoos animals rushed into their shelters and could not be enticed to come back out. और जो ज़ू एनिमल्स थे वो भी भागकर अपने पिंजड़े में चले गए और वो वापस आने को तैयार नहीं थे। Many people believe that animals possess a sixth sense. कई लोगों को ऐसा लगता है कि एनिमल्स के पास सिक्स्थ सेंस होता है, know when the earth is going to shake, और शायद उन्हें पता भी होता है कि अर्थ कब शेक होने वाला है। कुछ एक्सपर्ट्स को लगता है कि animals are more acute hearing helps. Animals की शक्ति चूँकि सुनने की ज़्यादा होती है तो वो अर्थ के वाइब्रेशन को सुन पाते हैं या फील कर पाते हैं। They can sense an approaching disaster long before humans realise what's going on.
वो किसी भी ऐसी ह्यूमन डिज़ास्टर को महसूस कर लेते हैं पहले ही, इसके पहले कि वो घटित हो। We can not be sure whether animals have a sixth sense और नॉट. हम ये श्योर तो नहीं है कि एनिमल्स के पास सिक्स सेंस है कि नहीं, but the fact is that the giant waves that rolled through the Indian Ocean killed more than 150,000 people in dozen countries. लेकिन हाँ, एक बात तो है कि जिस जाइंट वेव्स ने लगभग डेढ़ लाख लोगों की मौत का कारण बना था, लेकिन इतने एनिमल्स की मौत रिपोर्ट नहीं की गई थी। Along India's Cuddalore coast, where thousands of people perished, buffaloes, goats and dogs were found unharmed. जहाँ पर कडलर कोस्ट की बात करें अगर भारत की, तो जहाँ पर हज़ारों लोग मारे गए थे, वहाँ पर बफेलोज, गोट्स और डॉग्स उनको कोई नुकसान नहीं पहुँचा था। The Yala National Park in Sri Lanka is home to a variety of animals. यहाँ पर कई तरीके के जानवर हैं, एलिफेंट्स हैं, लियोपर्ड्स हैं, 130 प्रजातियाँ हैं चिड़िया की। Some visitors were washed away from the Pentagala beach inside the park. कुछ विजिटर्स तो यहाँ से बह गए पानी में, but no animal carcasses were find. लेकिन किसी भी जानवर का अस्थि पंजर या कैराकैस जिसे हम कहते हैं शव नहीं पाया गया, except for two water buffaloes, दो बफेलोज के अलावा। About an hour before the tsunami hit, people at Yala National Park had observed the three elephants running from the Pentagala beach. वहाँ के लोग कहते हैं कि सुनामी आने के कुछ घंटे पहले, एक घंटे पहले, येला नेशनल पार्क से तीन एलिफेंट्स पेंटागला बीच की तरफ भाग चले थे। A Sri Lankan gentleman who lives on the coast near Galle said his two dogs would not go to their daily run on the beach. एक और जेंटलमैन है श्रीलंका के, वो कहते हैं कि उस दिन उनके दोनों ही डॉग तो यूजुअल दिनों की तरह दौड़ने के लिए नहीं गए। They are usually excited to go on this outing. आमतौर पर वो हमेशा तैयार रहते हैं जाने को, वो कहते हैं, but on that day they refuse to go and most probably save his life. और शायद इसी कारण से वो उसकी लाइफ को बचा भी लेते हैं। So that is all about this video, this chapter. In next video we shall talk about another English chapter. Till then, thanks and goodbye.